शिमारू के नई वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें की केसे से बहुत अलग है एक बात तो पक्की है कि एक आम इंसान इस तरीके से मुर्डर नहीं कर सकता हाँ और दूसरी बात ये है कि हम जब उसको हॉस्पिटल लेकर आये तो उसके ऑफिस का स्टाफ उससे देखने के लिए नहीं आया एक्चुली एक केस ही बहुत अजीब है सब कुछ इतना अचानक से हुआ कि कोई कुछ समझी नहीं पाया होगा क्या हुआ हो सकता है वो उससे मिलने आये हो क्या पता उन्हें वो वहाँ पे मिली ही ना हो लेकिन मेरे पास एक इंपोर्टन बात है मैंने सीसी टीवी के रिकॉर्ड्स चेक किये हैं बिना नमबर प्लेट की एक बाइक को मैंने घूमते हुए देखा था जस वक्त हम हॉस्पिटल पहुचे उस वक्त मैंने उस बाइक को वहीं पर देखा था वो जस्ट आय थी अच्छा इसलिए तुम उस बाइक को यहां से बैठके ऑब्जर्फ कर रहे हूँ क्योंकि अगर तुम बाइक के पास डिरेक्ट ली गई तो हो सकता है क्रिमिनल को यह पता लग जाए कि तुम उस पे नजर रख रहे हो हाँ हम अमेजिंग, तुम तो बाइक को जीके यहाँ सर कर दो कि तुम तयार नहीं लग रहे हो कैसे लगूंगा मैं तो चारा हूँ न यह बहुत ही खतरना काम है हम कबसे न ओफिस वर्कर्स का पीचा कर रहे हैं कुछ पता ही नहीं चल रहे है आपको एक बात नजर नहीं आ रही क्या दो ओफिस वर्कर्स स्कूल में बिना वज़े की क्यों आएंगे है न सर मुझे नहीं लगता कि अपने बच्चों को लेने के लिए आये हैं आपको क्या लगता है ये सही बात है या नहीं बात तो तुम्हारी सही है लेकिन क्या करें मुझे पता है लेकिन हम सिर्फ उन पर नजर रख सकते हैं आप चुप क्यों होगे मेरी इंस्टिंक्स मुझ से कह रहे है कि मैं तुम पर भरोसा करो इंस्टिंक्स झाल सकते हैं यह लोग तो इस बच्चे का पीछा कर रहे हैं यह शक्की बात है हमें दूरी रखनी चाहिए हम वैसे उसके पीछे चल रहे हैं क्योंने हम उसे पकड़ के गहीं पर मार दे मैं ध्यान रखना चाहते हूं कि कहीं हमारा प्लान चौपट ना हो जाए वो कर कह रहा है कि वो लुपशो कर वो of बहुत है झाल झाल जरा सुनो क्या तुम इसे ढूंड रहे हो हाँ ये खून की बोटल है और तुम इसे स्कूल क्यो लेकर आते हो ये जानकर क्या करना है वापिस करो तुम बड़े ही बत्तमीज हो वापिस करो अब कोई बात नहीं अगर बोटल चाहिए तो प्रिंसिपल सर से मागना मैं बत्तमीज बच्चों से बात नहीं करता